नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो LT commission 2021 की परीक्षा आज के दिन ही हुई थी, उसके जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उन सब प्रश्नों को डिस्कस करने की हम कोशिश इस लेक्चर में करेंगे और कंप्लीट जानेंगे कि किस तरीके का प्रश्न पूछे गए थे और जिस तरीके से हमने तैयारियां की थी क्या वो प्रश्न पूछे गए थे परीक्षा में। हालांकि हमारा जो मेन फोकस था वो हमारा लिटरेचर और ग्रामर के ऊपर ही ज़्यादा रहा है। एंड साथ ही साथ लास्ट के दिनों में मैंने कुछ आपके साथ जो हमारे पारिभाषिक शब्द थे उनको डिस्कस किया था और काफ़ी क्वेश्चंस उनमें से पूछे गए थे। तो I hope कि आप सब लोगों का पेपर अच्छे से हुआ होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो लेक्चर की एंड देखते हैं कि किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे। सब मेरे पह, मेरे पास जो ये पेपर है दोस्तों, ये सी सीरीज़ का पेपर है, सॉरी डी सीरीज़ का पेपर है। अगर आपके पास डी सीरीज़ का पेपर है तो आप यहीं से देख सकते हैं इसको। इसके अलावा अलावा अगर आपके पास कोई दूसरी सीरीज़ का पेपर है तो आप अपने प्रश्नों को यहाँ से मिलान कर सकते हैं अपने अनुसार। जो भी हमारी जानकारी के अनुसार बिल्कुल सही आंसर होने चाहिए थे वो हमने आपके सामने रखने की कोशिश की है। हो सकता है इसमें कुछ एक प्रश्न हमसे जो है आपसे या तो उसके उत्तर आपको कुछ अलग लगते हैं या फिर गलती से गलत बताया गया हो, तो उसके लिए मैं आपसे पहले ही माफ़ी चाहूँगा क्योंकि ये हमारे निजी प्रयास हैं, ये कोई ऑफिशियल आंसर की नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि सन 1948 में चीफ कमिश्नर प्रोविंस के रूप में हिमाचल प्रदेश का गठन कितने जिलों के साथ हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर है देखिए यह है विकल्प नंबर ए फोर। अगला प्रश्न देखते हैं, धामी गोलीकांड की घटना कब हुई? तो धामी गोलीकांड बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, ये हर बार पूछा जाता है। 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस इसका सही आंसर है। सन 1805 में कांगड़ा पर किसने आक्रमण किया था? तो ये थे आपके अमर सिंह थापा। विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। फिरोज शाह तुगलक के आदेशानुसार किस मंदिर में 300 संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद फारसी में कर सुरक्षित रखा गया? तो ये था आपका ज्वालामुखी मंदिर। विकल्प नंबर सी सही आंसर होना था। मुलकिला ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यहां पर इसका जो आंसर होना था यह है आपका देखिए विकल्प नंबर डी, फाइव का आंसर होगा डी। और ये जो प्रश्न है I think कहीं ना कहीं जो हमारी मॉक टेस्ट सीरीज चली थी आपके जो चैनल पे हमने अपने इसमें टीचमिंट में जो लाइव क्लासेस चलती थी उसके दौरान कहीं ना कहीं इन प्रश्नों को टच करने की कोशिश हमने उसमें की थी और बहुत ही ज़्यादा मुश्किल प्रश्न इसमें नहीं थे। देखिए स्वान घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है देखिए ये है आपका विकल्प नंबर ए ऊना में। अगला प्रश्न देखते हैं सातवां, सोलंग पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर था कुल्लू। अगला प्रश्न है देखिए, सी स्नॉट जो हाल ही में समाचारों में था किस देश के समुद्र तट पर एक एकत्र होती सूचना है? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी तुर्की।
नौवां प्रश्न है देखिए, यहाँ पर लिखा गया है ईगल एक्ट के नाम से हाल ही में किस देश द्वारा एक नया कानून लागू किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका यूएसए, नाइन्थ का विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, एम एक्सप्रेस पर्ल जो हाल ही में श्रीलंकाई समुद्र तट पर डूब गया किस देश का था? तो दसवें क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर डी, सिंगापुर। अगला प्रश्न है ग्यारहवां, यहाँ पर किसी निश्चित कूट में ये कह रहा है कि ब्रेकडाउन शब्द को कुछ इस तरीके से लिखा जाता है एंड इसी कूट भाषा में जो आपका यहाँ पर मेंस्ट्रुअल लिखा गया है देखिए इसको को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो ग्यारहवें का जो सही आंसर होना चाहिए था देखिए ये आपका विकल्प नंबर बी। बाकी आप इसको एक बार सही से देख लीजिए मिलान करके कि यही आंसर सही है या कुछ अन्य इसका आंसर होगा। बारहवें का जो आंसर होगा देखिए राम दक्षिण मुखी है। प्रश्न आप खुद खुद से पढ़ लेना, इसका आंसर मैं सिंपली आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ। यहाँ पर पश्चिम इसका सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट है देखिए पैंतीस बच्चों की एक कतार में राम दाहिनी ओर से पंद्रहवें पर और ये कुछ इस तरीके से बचाया गया है। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए था विकल्प नंबर डी, क्योंकि डेटा यहाँ पर अपर्याप्त रखा गया है। नेक्स्ट है एक चित्र में एक आदमी की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा, तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका पोता। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर ये पूछ रहा है कि दिल का दौरा किसके कारण पड़ता है, तो यहाँ पर हृदय में खून की कमी या जो धड़कन रुकना, इन दो में से एक होना चाहिए। एग्जैक्ट अगर आपको मालूम है तो आप उसको आंसर बता सकते हैं। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है, तो ये हम सब लोग जानते हैं, स्कर्वी आपका विटामिन सी की कमी से, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, कपास तंतु की उत्पत्ति किससे होती है, तो सेवेंटीथ का जो होता है आपका बीज से, विकल्प नंबर डी सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए अठारहवां, यहाँ पर पूछा गया कि लोकप्रियता के लिए जाना गया था, कुछ इस तरीके से कहा गया है कि एक सर्वाधिक प्रसिद्ध, यहाँ पर थोड़ा सा इसमें ब्लर है दोस्तों, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा कि किस राजा जिसने भारत पर राज किया और अपने न्याय और प्रजा में लोकप्रियता के लिए वो जाना जाता था, तो ये थे आपके विकल्प नंबर बी मिनांडर। इसको आपने आंसर को देख लेना है, प्रश्न को सॉरी। उन्नीसवां जो प्रश्न है देखिए, उलेमाओं या मुस्लिम धर्मगुरुओं के अधिकारियों को चुनौती देने वाला शासक कौन था, तो इसका जो सही आंसर था देखिए अलाउद्दीन खिलजी, विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न हम देखते हैं, महाराजा रणजीत सिंह ने अंग्रेजों के साथ वर्ष 1809 में चिरस्थायी मित्रता संधि पर यहाँ पर हस्ताक्षर किए, तो बीसवें का जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर सी अमृतसर में। अगला प्रश्न है, किस देश ने भारत में व्यापारिक केंद्र स्थापित करने का प्रयास नहीं किया, तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर ए इटली। अगला प्रश्न देखते हैं, चट्टानों को काटकर बनाई हुई एलिफेंटो गुफाएं किस कालखंड की हैं? एलिफेंटा गुफाएं किस कालखंड की हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये आपका इसका सही आंसर हो जाना चाहिए डी।
जो आपका बाईसवां प्रश्न है देखिए विकल्प नंबर डी वाकाटक। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सती प्रथा को किस मुगल शासक के द्वारा रोकने का प्रयास किया गया? तो ये थे आपके अकबर, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चौबीसवां प्रश्न है देखिए, महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रवास के दौरान प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम था? इसका जो नाम था इंडियन ओपिनियन, विकल्प नंबर सी इसका राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं पच्चीसवां, सामाजिक भेदभाव को समाप्त करने से संबंधित मौलिक अधिकार कौन सा है? तो यह है आपका विकल्प नंबर ए, समानता का अधिकार। अगला प्रश्न है जो आपका छब्बीसवां प्रश्न है देखिए, यहाँ पर कह रहा है कि सदन में स्पीकर अपने मताधिकार का उपयोग कब कर सकता है? तो इसका सही आंसर होगा केवल मत की समानता के अवसर पर, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। उपराष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है, तो सही आंसर इसका जो हो जाएगा विकल्प नंबर बी, केवल राज्यसभा में। अगला प्रश्न है देखिए अट्ठाईसवां, international bank for reconstruction and आगे इसमें लिखा गया है कुछ एंड डेवलपमेंट स्थित है। तो जो ये आपका international bank for reconstruction and development स्थित है, इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, वॉशिंगटन में। अगला प्रश्न देखते हैं, आरबीआई निम्न में से किसके सामने करेंसी नोट जारी करती है? तो ये है आपका विकल्प नंबर डी, इन सभी, सेना, विदेशी प्रतिभूति, भारत सरकार की प्रतिभूति इत्यादि इत्यादि, मतलब ये सभी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं तीसवां, यहाँ पर समुद्री हवाएं इसके दौरान चलती हैं, तो तीस का जो सही आंसर होगा ये होगा बी, दिन में समुद्र से जमीन की ओर। अगला प्रश्न है देखिए, टैगापट्टी इसके मध्य स्थित है, तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा ये होगा विकल्प नंबर सी, यहाँ पर शीतोष्ण घास मैदान और टुंड्रा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस नदी की सबसे बड़ी जल निकास द्रोणी है? तो ये था आपका विकल्प नंबर डी, अमेजन। चलते अगले प्रश्न की ओर देखते हैं, कौन सा राज्य मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो यह है गुजरात। भारत में तांबे की खदानें स्थित हैं, यह है आपका विकल्प नंबर बी, खेतड़ी। नेक्स्ट है देखिए एंटोनिम्स ऑफ एमिकेबल, तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर ए सी, हॉस्टाइल। फिर उसके बाद one word substitution for an unexpected stroke of good luck is windfall, विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा। If you are suffering from fever the best remedy less in complete rest, ये है आपका सी। नेक्स्ट देखिए, meaning of the idiom to be into mind is, ये आपका टू बी अनसर्टेन, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर होगा अठतीसवें का। अगला है देखिए उनतालीसवां प्रश्न, यहाँ से आपके हिंदी वाले जो प्रश्न हैं वो शुरू हो जाते हैं। व्याप्त का संधि विच्छेद क्या होगा? वी प्लस आप्त हो जाएगा इसमें व्याप्त। प्रश्न का बहुवचन, यहाँ पर प्रश्न का बहुवचन जो है प्रश्न ही होना चाहिए। शताब्दी में समास कौन सा था? इसमें आपका द्विगु समास होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर इसका आंसर इनमें से मुझे आ, कोई नहीं लगता कि इनमें से एक आंसर आपका होना चाहिए। हुक्मी में जो आपका प्रत्यय है तो ये ई प्रत्यय है, विकल्प नंबर डी सही आंसर होना चाहिए। सिंध में मोहम्मद बिन कासिम ने किस राजा से युद्ध किया था?
फोर्टी थ्री का जो सही आंसर होगा देखिए ये होना चाहिए आपका विकल्प नंबर सी, दाहर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। शब्दानुशासन किस प्राचीन विद्वान की कथा है? तो ये थी आचार्य हेमचंद्र की। नेक्स्ट है देखिए, संदेश रासक को आदिकाल की किस काव्यधारा में स्थान देंगे? इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है आपका अपभ्रंश का मुख्य छंद क्या है? अपभ्रंश का जो मुख्य छंद रहा है ये रहा है आपका यहाँ पर दोहा या दूहा। अगला प्रश्न देखते हैं, पाहुड दोहा के रचयिता कौन थे? तो बहुत सिंपल सा प्रश्न था ये, राम सिंह ने इसकी रचना की है। हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास, हर बार ये प्रश्न पूछा जाता है, इसको पढ़ने की जरूरत नहीं थी। हिंदी साहित्य इतिहास के काल विभाजन का पहला प्रयास जॉर्ज ग्रियर्सन ने किया था, विकल्प में कहीं पर नहीं था। निम्न में से कौन कृष्ण भक्त कवि नहीं है? तो ये धर्मदास थे, ये थे आपके ज्ञान मार्गी शाखा के कवि जिन्होंने बीजक का संपादन किया था, संकलन किया था। दिव्य प्रबंधनम पद किसके पदों का है? तो ये आलवार संत हैं, ये प्रश्न पहले भी पूछा गया है। ब्रह्मसूत्र, उपनिषद और आपका भागवत, इनको संयुक्त रूप में प्रस्थान त्रयी के नाम से जाना जाता है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। माधोनल कामकंदला, तो ये क्वेश्चन गलत है। गणपति ने भी लिखा, कुशल लाभ ने लिखा, आलम, इन तीनों ने ही लिखी है। सर्वप्रमुख इनकी रही है आलम की। इसके अलावा यहाँ पर अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता कि किसकी रचना ये नहीं है तो फिर फूकर का भी हो जाना चाहिए था। मुझे लगता है इस क्वेश्चन का आंसर सबको समान मिलने वाला है, क्योंकि जो भी हमारे जितने भी सूफी कवि रहे हैं ये नाम के, इन्होंने अपनी रचनाओं का नाम माधोनल कामकंदला ही रखा है, लेकिन सबसे श्रेष्ठ जो है इनकी रही है। तो अगर आपने सी किया है तो काफ़ी हद तक इसके चांसेस सही हैं। मेरे अनुसार इस प्रश्न को कट कर देना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो सबसे पहले ये फिर से वही विवादास्पद प्रश्न है, इससे पहले वाले जो टेस्ट में भी इस प्रश्न को डिलीट कर दिया गया था और फिर से ऐसा ही प्रश्न पूछा गया। देखिए लगभग यहाँ से तीन चार प्रश्न, देखिए अभी थोड़े से हमने प्रश्न डिस्कस किए हैं और ये प्रश्न इसमें लगातार क्या हैं, रिपीटेड क्वेश्चनों में आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पर वैसे तो ऋग्वेद है, लेकिन यहाँ पर वो ऋषि के रूप में है, अगर ईश्वर के रूप में पूछा जाए फिर से तो फिर ब्रह्मचरित हो जाएगा, है ना। तो ये भी विवादास्पद क्वेश्चन है, यहाँ पर भी आपको अगर भी है तो मेरे अनुसार वो सही होना चाहिए, क्योंकि ईश्वरीय रूप का यहाँ पर कोई जिक्र नहीं किया गया है, सिंपली कहा गया है कि कृष्ण का उल्लेख, तो फिर ऋग्वेद होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, माधव हम परिणाम निराला किसकी पंक्ति है? तो यह आपके सूरदास की, विकल्प नंबर ए सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अंगद पैज ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो ये थी ईश्वरदास की राम भक्ति परक कृति। महापुराण, तो तिरसठी महापुरुष गुणालंकार के नाम से भी इसको जाना जाता है, पुष्पदंत की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। रीतिकाल को निम्न में से कौन सा नाम नहीं दिया गया था? तो ये था प्रचार काल। बाकी रघुनाथ अलंकार, ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है सेवादास का, लास्ट टाइम भी ये प्रश्न पूछा गया था और सेवादास आपके रीतिबद्ध काव्यधारा के जो कवि रहे हैं और इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ था। अठारह सौ में कलकत्ता के पास श्रीरामपुर में पहला छापाखाना किसने लगवाया था? तो ये पादरी कैरी जो थे इन्होंने लगवाया था। अगला प्रश्न है देखिए, चूरन साहब लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता, पंक्ति भारतेंदु के किस नाटक की थी? तो ये थी अंधेर नगरी, जो इनकी नाटिका रही प्रहसन।
रहा इनका, उससे ये पंक्ति रखी गई थी। चाह नहीं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, तो यहाँ पर बहुत ही इस बार थोड़ा सा अलग पूछा, हालांकि पंक्ति वही रखी गई। इसके आगे आप देखते तो आगे आपको वही पंक्तियाँ मिल जानी थी कि मुझे तोड़ लेना वनमाली, मुझे उस पद पर देना फेंक। तो ये आपकी माखनलाल चतुर्वेदी की पुष्प की अभिलाषा कविता की प्रसिद्ध या पहली ही पंक्तियाँ हैं, आरंभिक पंक्तियाँ। दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूँ जो आज जो नहीं कही, तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, बहुत ही प्रसिद्ध पंक्तियां हैं। मिट्टी की बारात धरती मैं उस जनपद का कवि हूँ, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी आ, मैंने पहले भी कहा था कि जो ये त्रिलोचन रहे हैं इनकी ये कविताएं पूछी जाती हैं और यहाँ पर देखिए इनको रखा गया है इनके काव्य संग्रहों को। तीसरे सप्तक में निम्न में से कौन सा कवि नहीं है, तो ये चीज़ें भी मैंने आपको पहले ही बता दी थी और यहाँ पर जो प्रभाकर माचवे थे ये इसमें नहीं आना था। यहाँ पर जो केदारनाथ सिंह ये तीसरा सप्तक में है, प्रयाग नारायण त्रिपाठी भी हैं। यहाँ पर ए इसका सही आंसर था। समकालीन कविता, ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ था, पिछली बारी भी यही प्रश्न पूछे गए थे। तो देखिए बहुत सारे प्रश्न, अगर पीछे वाला पेपर आपने देखा होता तो बहुत सारे प्रश्न इसमें रिपीट हैं। पंचपात्र निबंध पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, सीधा सा प्रश्न पूछा गया है। अमृत और विष, आसान प्रश्न, अमृतलाल नागर। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, हमजाद कुरकुरु स्वाहा, कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ उपन्यास पढ़ लिया, मनोज श्याम जोशी। नेक्स्ट है 1906 में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित एक अशरफी की कहानी के लेखक, हालांकि ये एक अशरफी की आत्मकथा थी पंडित वेंकटेश नारायण की, लेकिन इसके अलावा अगर आपको लगता है कि इसका आंसर कुछ और होना चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इसका सही आंसर है पंडित वेंकटेश नारायण मेरे अनुसार। शैलेश मटियानी के कथा संग्रह है दो सुखों का एक सुख, हारा हुआ और तीसरा सुख, चील और महाभोज। तो इसका जो ये पूछ रहा है कि इनमें किस अंचल का चित्रण हुआ, तो कुर्मांचल का इसमें चित्रण हुआ है। किस विद्वान की मान्यता है कि नाटक का उदय किससे हुआ है? कठपुतली के नृत्यों से हुआ है। तो ये चीज़ मैंने पहले ही आपको बता दी थी। यहाँ पर जो सही आंसर इसका होना चाहिए था डॉक्टर पिशेल होना चाहिए था। रिजले का लास्ट टाइम पूछा था देखिए, और रिजले ने क्या पूछा था कि ये मृत वीरों की पूजा से इसका जन्म हुआ है, और यहाँ पर जो कठपुतली के नृत्यों से था तो डॉक्टर पीशेल। और ये वाली बात भी हमने डिस्कस की हुई थी और बहुत ही अच्छे तरीके से इनके बारे में हमने देखा था, जो आपके नाटक के बारे में, निबंधों के बारे में किस किस के क्या क्या कथन हैं। बूढ़े मुँह मुहासे तथा तरंग किसके लिखे प्रहसन हैं, तो ये थे आपका विकल्प नंबर ए राधाचरण गोस्वामी। अगला प्रश्न है देखिए, सेना सभा किस तरह की संज्ञाएं हैं। यहाँ से आपका व्याकरण जो पोर्शन है वो लगभग शुरू हो जाता है, तो यहाँ पर ये थी आपकी समूहवाचक संज्ञा। किस वाक्य में कर्म कारक का चिन्ह आता है, तो हम सब लोग जानते हैं कर्ता ने होता है, कर्म को होता है, तो मोहन को जाने दो, यहाँ पर ए इसका सही आंसर होगा। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है देखिए, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? उन्हें कुछ दे दो, विकल्प नंबर ए सही आंसर होना चाहिए था। मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया ये दोनों किस क्रिया के अंतर्गत आती हैं, तो संयुक्त क्रिया के अंतर्गत। पूजा से पहले में किस तरह का संबंध बोधक है, तो इसके बारे में मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपके पास इसके पास राइट आंसर है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। व्योम का जो आपका समानार्थी शब्द है देखिए यह है अंबर, एंड जो मांस नहीं खाता वो कहलाता है निरामिष। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, खिचड़ी किस प्रकार का शब्द है? तो खिचड़ी शब्द आपका होगा देशज। नेक्स्ट प्रश्न है, किस समास में समस्त पद का प्रयोग क्रिया विशेषण के रूप में होता है? तो ये रहेगा आपका अव्ययीभाव समास। अष्टाध्यायी का विग्रह क्या होगा? तो अष्ट अध्यायों का समाहार, विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। अतिवृष्टि में उपसर्ग क्या है? तो यहाँ पर देखिए उपसर्ग क्या है नहीं पूछा गया है, यहाँ पर पूछा गया है अतिवृष्टि में वृष्टि में उपसर्ग कहाँ है। अगर प्रश्न इस तरीके से पूछा गया है कि इसमें जो उपसर्ग किस में लगा है तो यहाँ पर वृष्टि सही आंसर होना चाहिए मेरे अनुसार, लेकिन प्रश्न को किस संदर्भ में पूछा गया है ये थोड़ा सा यहाँ पर डिफिकल्ट लग रहा है। अतिवृष्टि में उपसर्ग कहाँ है, मतलब इस तरीके से अगर पूछा गया है कि अतिवृष्टि में किस में है तो वृष्टि में अति उपसर्ग जुड़ा है, ये चीज़ है। बाकी इसका आंसर क्या होना चाहिए आपके अनुसार आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, जिस तरह से संदेश प्रेषक से प्रापक तक पहुंचता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है आपका माध्यम। जनसंचार संप्रेषण से क्या अभिप्राय है? मतलब जनता के लिए संप्रेषण। नेक्स्ट है आपका दीवार समाचार पत्रों का प्रारंभ कहाँ हुआ? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए 87 का विकल्प नंबर सी हो जाएगा आपका रोम में। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है 88, भारत में टीवी कार्यक्रम कब से प्रारंभ हुआ? तो इसका आंसर हालांकि ये होना चाहिए था 1859, यहाँ पर कोई भी इस तरीके का विकल्प नहीं है। 15 सितंबर उन, जो आपका उन्नीस सौ उनसठ, सॉरी ये होना चाहिए था, यहाँ पर इस तरीके का नहीं है, तो मे बी सी या कुछ और हो सकता है, लेकिन उन्नीस सौ उनसठ आगे होना चाहिए था। ये आप देख लीजिए एक बार। वाचन करते समय दो केंद्रों के बीच विराम, ये भी पहले ही पूछा गया है, आई स्पैम दृष्टि विराम जिसको कहते हैं, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। रचनात्मक साहित्य में भाव, कल्पना और बुद्धि के अतिरिक्त चौथा तत्व कौन सा था? शैली तत्व। अगर आपको लगता है कि कुछ क्वेश्चन गलत हुए हैं या गलत बताए जा रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक कह सकते हैं, क्योंकि अपने आप में कोई भी सर्वगुण संपन्न नहीं है। हमारे अनुसार जो भी क्वेश्चन सही थे या मेरी जानकारी के अनुसार जितने भी मुझे लगता है कि इसका आंसर ये होना चाहिए था, वो मैंने आपको बताने का प्रयास किया है। नेक्स्ट देखिए, किस अनुप्रास में अन्वय से अर्थ में चमत्कार पैदा होता है? तो ये आपका लाट अनुप्रास होता है। जहां उपमेय का उपमान पर आरोप किया जाता है तो हम सब लोग जानते हैं कि वहां पर रूपक रहता है। किस छंद में पहले और तीसरे चरण में तेरह और तथा जो आपका दूसरे और चौथा होता है उसमें ग्यारह मात्राएं होती हैं, तो पहले आपका दोहा आ जाता है तेरह और ग्यारह। नेक्स्ट है देखिए, घनाक्षरी कवित्त में इकतीस वर्ण होते हैं, यति कितने पर रहती है? सोलह और पंद्रह के बीच में आपकी यति रहता है। यति का मतलब होता है विराम। मनुष्य के मन में स्थायी रूप से रहने वाले और उत्तेजना प्रेरणा पाकर जागने वाले भाव को स्थायी भाव कहा जाता है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, इसका रति है। भरत भारतीय दृष्टि से महाकाव्य में कम से कम कितने सर्ग होने चाहिए? तो ये आठ सर्ग होने चाहिए।
पूर्वापर संबंध जिस वाक्य में अपेक्षित नहीं होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे आपका कहा जाता है मुक्तक काव्य, विकल्प नंबर बी। लक्षणा शब्द शक्ति के कितने भेद हैं? तो ये चार भेद हैं, विकल्प नंबर सी सही आंसर होना चाहिए। पत्रकारिता तो अभिव्यक्ति की गहन साधना है जिसे वैचारिक क्रांति संभव है, यह उक्ति किसकी है? भोलानाथ तिवारी, विकल्प नंबर डी सही आंसर होगा। जर्मनी के गुटेनबर्ग ने छापेखाने का आविष्कार कब किया था? तो ये चौदह सौ उनतालीस था, यहाँ पर उनतालीस नहीं है तो चौदह सौ चालीस की ओर आप जा सकते थे। भारत में किसी भारतीय भाषा में छपने वाला पहला पत्र कौन सा था? तो उदंत मार्तंड, हिंदी। नेक्स्ट देखिए, हिंदी समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या लगभग कितनी है? तो 103 जो प्रश्न नंबर है देखिए, इसका जो सही आंसर होना चाहिए तो ये होना चाहिए था लगभग 15 करोड़ के आसपास। अगर आपको लगता है कि कुछ ज़्यादा इसका आंसर होना चाहिए दोस्तों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। भारत में पहली फिल्म पत्रिका किसे माना जाता है? जो पहली फिल्म पत्रिका रही ये रही चित्रपट दिल्ली। नेक्स्ट है देखिए, मूक बधिरों की भाषा किस तरह की भाषा है? तो हम सब लोग जानते हैं कि अवाचिक भाषा उनकी रहेगी। अखबार फारसी के किस शब्द का बहुवचन है? तो मेरे अनुसार इसका आंसर जो है खबर होना चाहिए। अगर आपको लगता है खबर है तो या कुछ और है तो आप वो भी बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, व्यंग्यात्मक लेखन का मूल उद्देश्य, तो ये सुधारवादी रहता है हमेशा। रामचरितमानस कितने वर्ष की सतत साधना से लिखा गया? तो लगभग तीन वर्ष आप इसको मान सकते हैं, दो वर्ष कुछ महीने इसमें लग गए थे, है ना, ग्यारह दो वर्ष ग्यारह महीने कुछ इतने दिन, ठीक है। तो इस अनुसार हम तीन वर्ष इसका करेंगे। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युगम सही नहीं है? तो यहाँ पर मानस का हंस अमृतलाल नागर की रचना है। अरस्तु विरचित ग्रंथ निम्न में से कौन सा है? तो ये था आपका, देखिए यहाँ पर सही आंसर होगा आपका पोइटिक्स। नव प्लेटोवाद का जन्मदाता यहाँ पर प्लोटिनस होना चाहिए इसका सही आंसर, विकल्प नंबर सी। वीडा, कैसले और टेसो इनका संबंध रहा इटली से, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिंबवाद का प्रवर्तक किसे माना है? तो ये मानते थे एफ एस फ्लिंट को, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। सस्यूर शोकोलवस्की रोमन योकोब्सन की साहित्य धारा से जुड़े थे, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन था, रूपवाद था इसका आंसर। सुकरात के पिता का नाम क्या था? तो सुकरात के पिता का नाम इनमें से कुछ भी नहीं था, उनका कुछ अलग जैसा नाम था, अभी एकदम से मेरे माइंड में वो निकल गया है, लेकिन ये नाम उनके नहीं थे। आलोक जो आलोचक बूचर के अनुसार अनुकरण का अर्थ क्या है? तो सादृश्य विधान नहीं, ये मानते थे जो बूचर रहे हैं। लोंजाइनस के अनुसार औदात्य रचना के किस तत्व में रहती है? तो ये दोनों में सम्मिलित रूप से। नेक्स्ट है देखिए, वर्ड्सवर्थ काव्य में कैसे लोगों का चित्रण करना चाहता था? तो वो सामान्य लोगों का चित्रण करना चाहता था, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ ने किस काव्यधारा को स्थापित किया? तो ये हम जानते हैं कि स्वच्छंदतावादी काव्यधारा को इन्होंने स्थापित करने की बात कही है। फारस के शासक के मंत्री बुजर्च मिहिर ने किस संस्कृत ग्रंथ का अनुवाद फारसी में करवाया था? तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए था पंचतंत्र, विकल्प नंबर सी। भारत में अंग्रेजी को राजभाषा का स्थान कब से मिला? तो यहाँ पर सही आंसर इसका होना चाहिए था 121 का देखिए बी, अठारह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन में किस विषय को लिया गया है? हिंदी राजभाषा के रूप में। और प्रथम राजभाषा आयोग 1955, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। सृजनात्मक भाषा कैसी होती है? तो हम सब लोग जानते हैं ये मानक भाषा रहेगी। पत्र पर अंकित, तो 25वां और 26वां ये टिप्पण वाले प्रश्न हैं, इनको मैं बताने की कोशिश जरूर करूंगा क्योंकि ये जो कॉलेज में हमारा जो पाठ्यक्रम है उसमें शामिल हैं ये चीज़ें, लेकिन इसका एग्जैक्ट अभी मैं नहीं बता पा रहा हूँ, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आप सब लोगों से कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एक सौ सत्ताईसवां, भाषा सौंदर्य संदर्भ और भावार्थ आदि इसमें नहीं रहता है। तो यहाँ आपका जो सारांश लेखन है इसमें आपका जो भाषा सौंदर्य संदर्भ और जो भावार्थ है वो इसमें नहीं रहेगा। आयनीकरण, वोल्टता जैसे शब्द क्या कहलाते हैं? हालांकि यहाँ पर जो आपका संकर शब्द होना चाहिए था, लेकिन मेरे अनुसार यहाँ पर मिश्रित होना चाहिए था। जैसे हम आज के समय में बुक्स से बुकें बना रहे हैं कि मेरी बुकें कहाँ हैं या मेरी चेयरें कहाँ हैं, इस तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे जो संकर शब्द हैं वो दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बनता है। लेकिन यहाँ पर हमने क्या कर दिया, यहाँ पर हमने जो बहुवचन बनाने के लिए बिंदी, अनुस्वार वगैरह का प्रयोग कर रहे हैं, तो मिश्रित या फिर संकर, इनमें से एक इसका सही आंसर होना चाहिए। किसी भी शास्त्र विशेष में प्रयुक्त होने वाले शब्दों को क्या नाम दिया जाता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं पारिभाषिक शब्द उनको कहा जाता है। लैपटॉप का आविष्कार उन्नीस सौ अड़सठ में किसने किया था? तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पर ऐलान, विकल्प नंबर जो ए है देखिए सही आंसर हो जाएगा। अंग अंग मुस्कुराना का अर्थ क्या है? तो ये था बहुत प्रसन्न होना। चांदी का जूता मारना, यह है रिश्वत देना। धोती ढीली होना मतलब डर जाना, विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है देखिए, आकाश का पुष्प, इसका मतलब था आपका असंभव वस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 135 से 42 तक, ये कह रहा है कि उचित जो पारिभाषिक शब्द है, पारिभाषिक शब्द बहुत ही सही तरीके से अभी हमने दो दिन पहले ही यूट्यूब के लिए आप लोगों के लिए एक मैंने वीडियो लाया था। 35 में से लगभग ये सारे लगभग अगर आपने एक बार देखे होते उनको तो आपके तीन चार यहाँ से पूछे गए थे। रिकॉर्ड ऑफ सर्विस देखिए सेवा अभिलेख है ना। नेक्स्ट था कंस्क्रिप्शन, इसको हमने बताया था, अनिवार्य भर्ती एंड वारंट भी पूछा गया था, तो ये था आपका अधिपत्र, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर था। रिमाइंडर अनुस्मारक, ज़्यादा मुश्किल ये भी नहीं था वैसे तो। वीटो निषेधाधिकार एंड रिव्यू पुनरावलोकन एंड एडजर्नमेंट ये था आपका स्थगन एंड पासपोर्ट था आपका पारपत्र। बहुत ही सिंपल सी चीज़ें इस बार पूछी गई थी, इसमें ज़्यादा मुश्किल नहीं होनी चाहिए थी इसमें। शिक्षण की क्रीड़ा प्रणाली का जो जनक किसे माना जाता है, जो आपका 143 नंबर का जो क्वेश्चन है देखिए इसका जो सही आंसर था आपका ये था फ्रोबेल। एंड नेक्स्ट आता है आपका छात्र गतिविधि का सिद्धांत किसने दिया है, तो इसका सही आंसर था आपका बीने, विकल्प नंबर डी। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है देखिए यहाँ पर ये कहते हैं कि साधारणतः छात्र अपने विषय को नहीं पढ़ते हैं इस संदर्भ में, तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए था 145 का ये होना चाहिए था कि आपका जो सी विकल्प है, शिक्षकों को जानने का प्रयास करना चाहिए कि उनमें अध्ययन के प्रति अरुचि क्यों है। अगर आपको लगता है दोस्तों इसमें कुछ क्वेश्चन इधर उधर हो गए हैं या कुछ गलत बता दिया है आपको, तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि क्या इसका सही आंसर होना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है जो आपका एक सौ छियालीसवां, बच्चों की अनौपचारिक शिक्षा, तो एक सौ अच्छा ये कह रहा है कि एक योजनाबद्ध तरीके से की जाती है, संस्था द्वारा उसे दी जाती है या उसके वातावरण से शुरू होती है। तो विकल्प नंबर बी सही होना चाहिए था कि उसके वातावरण से शुरू होती है। कक्ष शिक्षण के संदर्भ में हर्बर्ट ने पांच स्तरीय सुझाव दिए हैं, उद्देश्य, कथन, स्तर। तो दोस्तों इसका आंसर जो ये आपका परिचय के पहले या परिचय प्रस्तुति के मध्य होना चाहिए था। अगर आपको लगता है कि आपके पास एग्जैक्ट आंसर है तो आप वो चीज़ भी बता सकते हैं। एक सौ अड़तालीसवां क्वेश्चन है, देखिए यह किसने कहा था, खेलकूद एक बच्चे की अंतर्जात नैसर्गिक प्रवृत्ति है। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए था 148 का, यह था विकल्प नंबर सी मैकडूगल। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, शिक्षा की डाल्टन विधि का आरंभ करने का श्रेय किसे जाता है। एक सौ उनचासवें का जो सही आंसर होना चाहिए था विकल्प नंबर बी पार्कहर्स्ट। निम्न में से रचनात्मक मूल्यांकन एक सौ उनचास का क्या था आंसर, विकल्प नंबर बी। एक सौ पचासवें का आंसर देखते हैं यहाँ पर कि निम्न में से रचनात्मक मूल्यांकन के लिए कौन सा उपयुक्त साधन नहीं है। तो यहाँ पर जो आपका टर्म्स टेस्ट या फिर मौखिक प्रश्न, आई थिंक टर्म टेस्ट मुझे ज़्यादा सही लग रहा है, बाकी आपके अनुसार क्या होगा दोस्तों तो आप मुझे बता सकते हैं। एक अच्छे शिक्षक के लिए संतोष की वस्तु क्या है, तो यहाँ पर जो आदर सम्मान ये सही होना चाहिए था, विकल्प नंबर सी, या उच्च प्रतिष्ठा या जिसको हम हाई स्टेटस, ये तो नहीं रहेगा। संतोष की वस्तु का मतलब आदर और सम्मान, ये ज़्यादा उचित लग रहा है। निम्न में से किसे नैसर्गिक गुण का संकेत नहीं माना जाता है, तो वन फिफ्टी सेकंड का जो क्वेश्चन है देखिए 52 का, यहाँ पर इसका सही आंसर होना चाहिए था लोगों से झगड़ा, है ना। नेक्स्ट है, एक पाठ के अध्ययन के दौरान शिक्षक को किस स्तर पर अधिकतम प्रश्नों संख्या में प्रश्न करने चाहिए, तो ये आपका रहेगा इसमें ज़्यादातर आपका प्रगति स्वर। नेक्स्ट आता है देखिए यहाँ पर छात्रों को मुश्किल शब्दों का अर्थ समझाने की व्यवहारिक पद्धति क्या है। एक सौ चौवनवां जो क्वेश्चन रहेगा इसका जो सही आंसर होना चाहिए था यह है सभी। एक सौ पचपनवां प्रश्न है यहाँ पर देखिए, भारतीय समाज के संदर्भ में एक शिक्षक शिक्षण एक चुनौती से भी ज़्यादा है। तो यहाँ पर एक सौ पचपनवां जो क्वेश्चन था देखिए इसका जो सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी, सामाजिक असमानता के कारण। शिक्षक की एक गंभीर कमी हो सकती है उसकी जो मानसिक अपरिपक्वता है। एक सौ छप्पन का विकल्प नंबर डी होना चाहिए था कि मानसिक रूप से अपरिपक्व जो है उसकी एक गंभीर कमी हो सकती है। नेक्स्ट है, शिक्षण व्यवसाय दूसरे व्यवसायों से बेहतर है क्योंकि ये जो आपका उत्पादन है एक शिक्षक के लिए आत्मसंतुष्टि का जीवंत स्रोत है, विकल्प नंबर बी, है ना। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ अट्ठावनवां प्रश्न है, नैसर्गिक प्रतिभा होती है किसके कारण, यहाँ पर ए और बी दोनों का इसमें होना चाहिए था सही आंसर। आईक्यू प्राप्तांक साधारणतः शैक्षणिक प्रदर्शन से संबंधित होते हैं, तो यहाँ पर पूर्णतः होते हैं या उच्च, इन दो में से एक आंसर सही होगा। मेरे अनुसार पूर्णतः होना चाहिए, बाकी आपको क्या लगता है आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि साइकोलॉजी वाला सेक्शन दोस्तों ये आप हो सकता है इसमें बहुत सारे प्रश्न ऊपर नीचे भी हो जाएं, तो इसको आपने खुद से ज़्यादातर कोशिश करनी है देखने की। निम्नलिखित सिद्धांतों में कौन सा पाठ्य योजना में शामिल नहीं होता, तो वो रहेगा आपका rigid of rigidity of planning, है ना, योजना की जो दृढ़ता नहीं होगी।
जो क्रिया प्रसूत अनुकूल मुख्यतः जोर देता है इसकी भूमिका पर, क्रिया प्रसूत अनुकूलन है ना, तो ये पुनर्बलन, विकल्प नंबर सी सही होना चाहिए। नेक्स्ट आता है आपका वन सिक्सटी टू, यहाँ पर ये कह रहा है कि पर्सनैलिटी की उत्पत्ति परसोना, ये हम सब लोग जानते हैं, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर होना चाहिए था। शनिदेव मंदिर हिमाचल प्रदेश का एक बार फिर से आपको लग गया यहाँ पर, देखिए शनिदेव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है, तो ये था आपका विकल्प number A Lamlu. And next आता है वन सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन, अच्छा ये हो गया one sixty third. One sixty fourth है देखिए यहाँ पर, सारी मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है। वन सिक्सटी फोर का जो सही आंसर होगा यह होगा आपका अर्की। भोजरी उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर लगता है, तो यह आपका चंबा। नेक्स्ट है आपका वन सिक्सटी सिक्स, यहाँ पर है कार्थी हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है, तो कार्थी रहा आपका यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा देखिए एक सौ छियासठ का, तो है विकल्प नंबर डी कुल्लू। एक सौ सड़सठ का देख लेते हैं, पॉलिएंड्री इन द हिमालयाज पुस्तक के लेखक रहे हैं, तो ये हैं आपके डॉक्टर वाई एस परमार, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ अड़सठवां, संजय विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, तो ये रहा विकल्प नंबर डी किन्नौर। एक सौ उनहत्तरवां जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश राज्य सूचना आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था, तो इसका जो सही आंसर होगा एक सौ उनहत्तर का विकल्प नंबर बी दो हज़ार छह में। लास्ट प्रश्न है आज का, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे, तो हिमाचल प्रदेश के जो प्रथम कुलपति रहे ये रहे डॉक्टर आर के सिंह, सही आंसर होगा इसका विकल्प नंबर ए। तो ये थे आज के 170 प्रश्न। इन प्रश्नों में कुछ एक प्रश्नों के उत्तर मुझसे हो सकते हैं कि गलत बताए गए हों, या किसी प्रश्न में डाउट रखा गया हो, या कुछ एक प्रश्न ऐसे भी हैं जो मैंने आपको नहीं बताए हैं, तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। जहाँ तक मुझे लगा इस वाले पेपर में कमोबेश जो आपका पेपर था लगभग लगभग सही था, जिस तरीके का होना चाहिए था। हाँ, कुछ एक प्रश्न आपको ज़्यादा डीप जाके हो सकता है पूछे गए हों, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक आपका पेपर मैं समझता हूँ सही हो गया होगा। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके का बेहतर कंटेंट हम लाते रहते हैं। और फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, इनकलाब जिंदाबाद।